आज इस वीडियो में गाइज मैं आप लोगों को अमेजोन कंपनी की एक अमेजिंग फ्री ऑनलाइन Scholarship के बारे में बताने वाला हूं। ये ओनली एक Scholarship नहीं है, अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट यानी कि 2 लाख रुपीस की Scholarship मिलेगी, फ्री मेंटरशिप मिलेगी अमेजोन के एक्सपर्ट से, और आपको एक फ्री में लैपटॉप भी मिल सकता है। तो सुनने में तो बहुत इंटरेस्टिंग है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे इस Scholarship के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, कौन-कौन अपना सिलेक्शन करवा सकता है, और सबसे बेस्ट बात मैं आपको बताऊं, इस Scholarship में सिलेक्शन के लिए आपको कोई Exam या कोई फीस नहीं देनी, डायरेक्ट आप लोगों के अकेडमिक के बेसिस पे सिलेक्शन होने वाला है। ऐसी अमेजिंग अपडेट के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बहुत सारी अमेजिंग इंटर्नशिप और फ्री कोर्सेज मैं आप लोगों को बताता रहता हूं, और इस वीडियो को लास्ट तक अगर आप देखते हो तो और भी बहुत सारी अमेजिंग अपॉर्चुनिटीज आप लोगों के लिए होने वाली है। अमेजोन की Scholarship का नाम है Amazon Future Engineer Scholarship, जहां पे up to two thousand, two lakh rupees तक की बच्चों को Scholarship दी जाती है। हर साल पचास हजार रुपये आपको Scholarship मिलेगी एज अ जब आप undergraduate degree में अपना एडमिशन करवा रहे होंगे तो। और इस Scholarship के लिए आप लोग की जो लास्ट डेट होने वाली है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर होने वाली है, तो आराम से आप लोग अप्लाई भी कर सकते हो। अब मैं आप लोगों को इस Scholarship के लिए बेसिकली एलिजिबिलिटी बता देता हूं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है एलिजिबिलिटी। यहाँ पे इस Scholarship के लिए ओनली गर्ल स्टूडेंट ही एलिजिबल होने वाली है, बॉय स्टूडेंट इस Scholarship के लिए एलिजिबल नहीं होने वाले हैं। अगर आप एज अ बॉय स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हो तो आप दो काम कर सकते हो, इस वीडियो को आप अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हो या अपनी फैमिली सर्कल में किसी फीमेल कैंडिडेट को शेयर कर सकते हो। दूसरा, इस वीडियो को लास्ट तक देख सकते हो, एक लास्ट में अपॉर्चुनिटी बताऊंगा जिससे ऑनलाइन अर्निंग आप लोग कर सकते हो। तो एलिजिबिलिटी मैंने बता दी, अगर आप गर्ल स्टूडेंट हो, बी बी टेक कर रहे हो, एम टेक कर रहे हो और C S I T branch से कर रहे हो तो आप लोग इस Scholarship के लिए एलिजिबल हो। दूसरा, फर्स्ट ईयर स्टूडेंट होने चाहिए बी बी टेक के। तीसरा, यहाँ पे इसके अलावा आप लोगों के जो फैमिली इनकम वो तीस लाख से, अ, तीन लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और अगर आप डिप्लोमा स्टूडेंट थे पहले और बी बी टेक में आप एडमिशन लिया तो लेटरल एंट्री वाले स्टूडेंट अलाउड नहीं है। ये दो तीन चीज़ें हैं जो कि आप लोग के एलिजिबिलिटी बता देते हैं। अगर हम बात करें बेनिफिट के, इस Scholarship में आपको क्या बेनिफिट मिलेंगे, तो पहली चीज़ तो मैंने आपको बता दी, यहाँ पे 2 लाख रुपए की Scholarship भी मिलेगी बच्चों को जिनका भी सिलेक्शन होता है, और फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पर ईयरली आप लोगों को Scholarship मिलेगी। टोटल 500 स्टूडेंट को ये Scholarship मिलने वाली है। और इसके अलावा आप लोगों को अगर मैं एक्स्ट्रा फाइनेंशियल रिवॉर्ड के अवा-, अलावा बताऊं तो देखो, Amazon will also provide laptop, mentorship और skill building opportunities, networking opportunities. जिन भी बच्चों का सिलेक्शन होगा उनको अमेजोन की तरफ से एक फ्री में लैपटॉप दिया जाएगा, मेंटरशिप यानी उनको गाइड किया जाएगा। दूसरा, यहाँ पे इंटर्नशिप भी आप लोगों को मिलेगी, देख सकते हो यहाँ पे जिस भी बच्चे का सिलेक्शन होता है रिन्यूअल के डिटेल्स हैं यहाँ पे। और इसके अलावा जो भी स्टूडेंट यहाँ पे सिलेक्शन कराते हैं उनको इंटर्नशिप करने का भी मौका मिल सकता है इस Scholarship में अगर आपका सिलेक्शन होता है। अमेजोन के अंदर अगर आप एक बार इंटर्नशिप कर लेते हो तो बाद में नेक्स्ट ईयर भी आप लोग को इंटर्नशिप ऑफर की जा सकती है और आपको फुल टाइम जॉब भी ऑफर की जा सकती है इस Scholarship के अंडर। सिलेक्शन की बात करें, सिलेक्शन कैसे होगा इस Scholarship में, तो यहाँ पे जो भी स्टूडेंट यहाँ पे सिलेक्शन करवाना चाहते हैं, प्रेफरेबली जो गर्ल स्टूडेंट है उनका जो सिलेक्शन होगा वो फाउंडेशन बाय ए एक्सलेंस की तरफ से होगा। जो आपके एकेडमिक परफॉर्मेंस और इनकम है, फैमिली इनकम, उसके बेसिस पे आप लोग का scholaarship में सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा, उसके बाद आपसे कनेक्ट कर लिया जाएगा अगर आप लोगों का सिलेक्शन होता है। अगर आप लोगों का सिलेक्शन होता है तो थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप लोगों को बता दिया जाएगा कि आपका सिलेक्शन हो चुका है। बाकी आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जब भी इसका रिजल्ट आएगा मैं आप लोगों को व्हाट्सएप पे नोटिफाई कर दूंगा, क्योंकि बहुत बार होता है कि हमें पता नहीं चलता, रिजल्ट आ जाता है, हमारा सिलेक्शन भी हो रखा होता है, बट हम उस चीज़ को मिस कर देते हैं। तो उस चीज़ को आप मिस ना करो, इसलिए आप व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लेना हमारा। यहाँ पे एलिजिबिलिटी के लिए पोस्ट वेरिफिकेशन सिलेक्शन आप लोगों का होगा और आपकी जो पेमेंट है वो भी थर्टी फर्स्ट मार्च हर साल पे की जाएगी, जो भी बच्चा यहाँ पे सेलेक्ट होता है। लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर होने वाला है scholaarship के लिए और अप्लाई ऑनलाइन ही आप लोगों को करना होगा। अप्लाई करने की प्रोसेस बहुत आसान है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है, सबमिट डिटेल्स टू अप्लाई पे आपका full name, email ID, mobile number देना है। उसके बाद दोबारा से आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना है और लिखना है no I will create a fresh account, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल करना है। सबसे पहले आपको अपनी कुछ पर्सनल डिटेल बतानी है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप लोग को चेक करना है। जो भी आप कोर्स कर रहे हो देख सकते हो ये वाली डिग्री एलिजिबल है, B B Tech, M B B S, law, B pharma. उसके बाद कॉलेज का रोल नंबर वगैरह, और उसके बाद कोई एंट्रेंस एग्जाम अगर आप लोगों ने दिया है जैसे जेईई मेन हो गया तो आप उसकी डिटेल दे सकते हो। फैमिली इन्फॉर्मेशन देनी है, कितने मेंबर है फैमिली में, अबाउट योरसेल्फ रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। इस तरीके से नेक्स्ट पे क्लिक करके आप लोग इस फॉर्म को सबमिट कर दीजिएगा और इस तरीके से आप लोग फायदा उठा सकते हो। जो भी बच्चे scholaarship के लिए अप्लाई कर रहे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एक और अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है जो कि बॉयज़ और गर्ल्स दोनों स्टूडेंट के लिए, आप लोगों के लिए एक फ्री इंटर्नशिप है, सॉफ्टवेयर डेवलपर की इंटर्नशिप है, वर्क फ्रॉम होम इंटर्नशिप है, रिमोट लोकेशन पे आप लोग इस इंटर्नशिप को कर सकते हो, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। जो स्टूडेंट अभी कॉलेज में पढ़ रहे हैं या ग्रेजुएट हैं वो इस इंटर्नशिप में अप्लाई कर सकते हैं और आठ हज़ार रुपये पर मंथ कमा भी सकते हैं। तीन मंथ की टोटली इंटर्नशिप होगी, सात से आठ घंटे पर डे अगर आप दे सकते हो तो इसके लिए अप्लाई कर लो। एक बार अप्लाई जरूर करना चाहिए, सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं इस इंटर्नशिप में भी, क्योंकि बहुत कम स्टूडेंट को पता है कि ये अभी इंटर्नशिप निकली हुई है। थर्टी फर्स्ट अगस्त लास्ट डेट होने वाली इस इंटर्नशिप के लिए, और अप्लाई लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इंटर्नशिप का, डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, गर्ल्स एंड बॉयज दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। और ऐसी अमेजिंग इंटर्नशिप्स के लिए आप लोग हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे मैं बहुत सारी अलग अलग इंटर्नशिप और फ्री कोर्सेज आप लोगों के साथ डेली बेसिस पे शेयर करता रहता हूँ। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। इस वीडियो में गाइस बस इतना ही। Thank you for watching.